ठीक है, दो टाइप्स की होती हैं, एक सीरियल हो गई और एक पैरेलल हो गई। समझ आ गया ये? सीरियल और पैरेलल में अगर कोई डिफरेंस पूछा जाए तो क्या जवाब दोगे? बताओ। अगर मैं तुमसे पूछूँ कि what is the difference between serial activities and concurrent activity then क्या आंसर दोगे उसमें?
जो सीरियल एक्टिविटीज है वो मतलब कि एक समान रूप से चलती है।
हाँ एक सिक्वेंशियल ऑर्डर में चलती है।
हाँ सर और ये जो है तो अपना मालिक होता है पैरेलल एक्टिविटीज में एक ही मालिक बाद में जाके।
हाँ हाँ पैरेलल एक्टिविटीज और concurrent एक्टिविटीज वो एक्टिविटीज हैं कि जिनका बेस एक ही हो बट वो आगे जाके क्या हो जाए इंडिपेंडेंट हो जाए एक दूसरे से तो हम उनको बोलते हैं concurrent एक्टिविटीज देन उसके बाद है एक्टिविटी ओवर नोड ठीक है? एक थी एक्टिविटी ओवर एरो जिसमें हम क्या करते हैं कि एरो का यूज़ करते थे, ठीक है? इसमें क्या है एक्टिविटी ओवर नोड में? चलो पढ़ते हैं, पता चलेगा क्या होता है। In A O N system it's mean activity on node network system some time called precedence diagram. Also the node represent the activity and arrows their precedence relationship. Nodes are usually represented by square or rectangles or other conventional geometric shape may be also used. तो कहता है कि एक्टिविटी ओवर नोड एक ऐसा सिस्टम है जो कि क्या करता है एक्टिविटीज़ को एरोज को क्या करता है रिप्रेजेंट करता है किससे? रेक्टेंगुलर से या फिर स्क्वायर से। जैसे डायग्राम में देखो, इसमें सर्कुलर भी है, इसमें रेक्टेंगुलर भी है और इसमें क्या है स्केयर हाँ स्केयर्स भी हैं। तो कोई भी ऑपरेशन जो है जिसको रेक्टेंगल, स्क्वायर या सर्कल से हम डिनोट करें, उसको हम क्या बोलते हैं एक्टिविटी ओवर नोड। और एक्टिविटी ओवर एरो में क्या था कि उसको हम एरो से डिनोट करते थे और एक सिक्वेंशियल ऑर्डर और कंकरेंट ऑर्डर में चलते थे। बट इसमें क्या है, ऑर्डर कुछ नहीं है। इसमें हम उस ऑपरेशन को क्या करते हैं, जो भी हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं सर्कल से, स्क्वायर से या फिर कोई दूसरा जियोमेट्रिकल शेप हो, उससे हम रिप्रेजेंट करते हैं, उसको हम बोलते हैं एक्टिविटी ओवर नोड। जैसे आपकी डायग्राम में, फ़र्स्ट डायग्राम में देखो कि एक ऑपरेशन को इसने रिप्रेजेंट किया है किससे, सर्कल से, फिर उसी ऑपरेशन को इसने रिप्रेजेंट किया है स्क्वायर से, देन उसी के बाद ऐसे ही सर्कल चल रहा है, स्केयर्स भी चल रहे हैं। तो जो इस पूरे टाइप्स का जो ऑपरेशन है उसको हम क्या बोलते हैं? एक्टिविटी ओवर नोड। और एक्टिविटी ओवर एरो में क्या था कि हम क्या करते थे, किसी भी ऑपरेशन को हम सिक्वेंशली या कॉन्कुरेंट लेके चलते थे, एरो से डिनोट करते थे। और इसमें क्या है कि उसी ऑर्डर को हम उसी ऑपरेशन को क्या करते हैं, इसमें नोड्स को मेजर करते हैं। उसमें एरो था, इसमें नोड्स है, बट रिप्रेजेंट किससे करते हैं? स्क्वायर से, सर्कल से, या फिर रेक्टेंगुलर या कोई दूसरा कोई जियोमेट्रिकल शेप हो। जैसे कि आपकी फिगर में आपको दिखाई दे रहा है कि कैसे नोड्स को रिप्रेजेंट किया गया है, कैसे ऑपरेशंस को रिप्रेजेंट किया है। पहले सर्कल लिया है, फिर उसके बाद उसी ऑपरेशन को इसने स्क्वायर में रिप्रेजेंट किया है। तो इस पूरे कंप्लीट प्रोसेस को, पूरे कंप्लीट ऑपरेशंस को रेक्टेंगल्स या स्क्वायर में जब हम मेजर करेंगे तो वो हमारा ऑपरेशन हो जाएगा एक्टिविटी ओवर नोड। ठीक है, ये समझ आ गया। फिर उसके बाद एक नेक्स्ट एग्जाम्पल है इसकी। अब मैं आप एक क्वेश्चन है मेरा, तुमने मैथ पढ़ के आए हो तुम सब लोग, तुमने वहाँ पे एक टर्म पढ़ी होगी, दो टर्म, एक होती है प्रीडिसेसर और एक होता है सक्सेसर। किसी को पता है दोनों दोनों में क्या डिफरेंस है?
सर तो हिंदी क्या हिंदी।
प्रीडिसेसर किसको बोलते हैं? प्रीडिसेसर किसको बोलते हैं और सक्सेसर किसको बोलते हैं? बताओ, है किसी को idea? Aman,
sir pre predecessor जो घटते रहता है सर और सक्सेसर जो बढ़ते रहता है।
कोई दूसरी एग्जांपल और कोई बताएगा?
क्या चीज़ सर एक बार फिर से बोलिएगा।
प्रीडिसेसर और सक्सेसर में क्या डिफरेंस है?
सर वही ना होता है सर एक पॉइंट एक पॉइंट से आगे का पॉइंट जो सक्सेसर अगले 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 पॉइंट और उसी से एक पॉइंट पीछे को हम लोग कहते हैं प्रीडिसेसर।
हाँ, पहले तुमने कुछ और बोला था। देखो जैसे क्या है कि मैं तुम्हें एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे ये डायग्राम तुम्हें दिख रही है, इसमें जैसे मैं लिख देता हूँ ए बी और सी, ठीक है, मैं ये एक टर्म लिख देता हूँ ए बी और सी, इसको ध्यान से समझना। देखो ए ए का प्रीडिसेसर कुछ नहीं है, प्रीडिसेसर मतलब पीछे वाली टर्म, ठीक है। तो ए का प्रीडिसेसर कुछ नहीं है और सक्सेसर हो गया आगे वाली टर्म, तो मतलब ए का सक्सेसर क्या हो गया? बी, ठीक है। ए के पीछे कुछ नहीं आता है तो हम ये कह सकते हैं कि ए का प्रीडिसेसर कुछ नहीं है और ए का सक्सेसर क्या होगा? बी। अब ऐसे ही सी पे हम चलें तो बी जो हो जाएगा वो प्रीडिसेसर हो जाएगा किसका? सी का, और सी हो जाएगा सक्सेसर किसका? बी का। समझ आ गया प्रीडिसेसर और सक्सेसर? समझ आया कि दोबारा से समझाऊं?
नहीं सर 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 दोबारा से
हम्म देखो डायग्राम दिख रही है सबको? इसमें क्या है, इसमें देखो लिखा हुआ है ए, बी और सी।
yes sir.
सबसे पहले आता है प्रीडिसेसर। प्रीडिसेसर वो टर्म होती है जो पीछे वाला, पीछे वाली टर्म हो, उसको हम बोलते हैं प्रीडिसेसर। जैसे ए का प्रीडिसेसर कुछ नहीं है, अगर बी की बात करें तो बी का प्रीडिसेसर होगा ए और सक्सेसर होगा सी। सक्सेसर मीन्स आगे वाली टर्म। तो प्रीडिसेसर और सक्सेसर क्या हो गया? प्रीडिसेसर बोलते हैं पीछे वाली टर्म को और सक्सेसर बोलते हैं आगे वाली टर्म को। जैसे एग्जांपल मैंने तुम्हें बता दी कि बी का प्रीडिसेसर है ए और सी का प्रीडिसेसर है बी। अगर सक्सेसर की बात करें तो सी सक्सेसर है किसका? बी का। अब समझ आ गया सबको? समझ आ गया? दोबारा समझाऊं? बताओ।
हो गया सर।
Yes sir.
सुधा कुमारी नहीं समझ आया तो ठीक है।
सर एक बार समझिए।
Yes
हाँ, अब एक
नहीं
आ गया सर।
एग्जांपल करते हैं। A B C activity है, ए बी और सी एक ही साथ रन कर रहे हैं, एक ही पे, और उस रिलेशनशिप हमें बताना है। एक्टिविटी है कि activity and also immediate successor to अब हमें करना क्या है कि इसमें हमें पहले तो प्रीडिसेसर बनाने हैं ये बताना है, इसका एक नेटवर्क डायग्राम बनाना है, ठीक है? इसका हमें क्या बनाना है? नेटवर्क डायग्राम बनाना है अपने क्वेश्चन की हेल्प से। अब क्वेश्चन को समझो, वो बोल रहा है कि देखो Concurrent एक्टिविटीज़ कौन सी होगी, वो मैंने आपको बता दिया। फिर इसमें मैंने ये भी आपको बता दिया कि प्रीडिसेसर क्या होता है, ठीक है? फिर उसमें सक्सेसर भी आपको बता दिया। फिर अब क्या करना है, हमें एक ऑपरेशन का पूरा नेटवर्क बनाना है। अब कैसे बनाओगे, कैसे समझोगे इसको? देखो, सबसे पहले उसने क्या बोला है, एक एग्जांपल मैं समझा रहा हूँ और एक होमवर्क दूँगा, उसमें करके लाना। उसने बोला है कि ए बी सी जो एक्टिविटीज़ हैं वो एक साथ निकल रही हैं। तो डायग्राम में देखो जहाँ पे सोल्यूशन लिखा हुआ है, ए बी सी एक ही पॉइंट पे निकल रही हैं, ए बी और सी एक ही पॉइंट पे निकल रही हैं कि नहीं?
हाँ सर।
फिर उसके बाद उसने फिर उसके बाद उसने क्या बोला है कि डी ई एफ़ के प्रीडिसेसर कौन है?
Yes sir.
ए बी सी। तो देख लो, डी ई एफ़ के प्रीडिसेसर मैंने बताया कि जो पीछे वाली टर्म होती है, ठीक है? तो डी ई एफ़ के प्रीडिसेसर कौन हुआ? ए बी सी, ठीक है? फिर उस उन्होंने बोला कि जो डी ई एफ़ है उनका सक्सेसर है जी। तो सक्सेसर कौन सी टर्म हुई? आगे वाली। डायग्राम में देखो कि डी ई एफ़ फॉलो कर रहे हैं किसको? जी को। तो इस टाइप का हमारा क्या बन गया, एक नेटवर्क डायग्राम बन गया। आया समझ?
Yes sir.
Yes sir.
नहीं समझ आया तो मैं दोबारा से समझा देता हूं। इसमें आपको क्या बताना है, इसमें ये बेसिक क्वेश्चन है, इसमें ये है कि सबसे पहले हमें प्रीडिसेसर बताना है, पीछे वाली टर्म, then उसके बाद सक्सेसर बताने हैं। तो क्वेश्चन समझने का आसान तरीका वो ये बोल रहा है कि ए बी सी जो है वो एक ही पॉइंट से निकल रहे हैं, उसको हमने वन पॉइंट ले लिया, ठीक है। देखो एक ही पॉइंट से निकल रहे हैं, two three four, sorry one से निकल रहे हैं ए बी सी। Then उसके बाद वो बोल रहा है कि जो डी ई एफ है उनके प्रीडिसेसर हैं ए बी सी, तो डी को मैंने सेकंड मान लिया, ई को थर्ड और एफ़ को फोर्थ और उनके तीन, इन तीनों पॉइंट के प्रीडिसेसर कौन से हो गए? ए बी सी देन उसके बाद वो बोल रहे हैं कि activity G is the last operation of the project and is also immediate successor to D E G मतलब जी लास्ट ऑपरेशन है, किसी भी प्रोजेक्ट का लास्ट ऑपरेशन है और उस जी जो है वो सक्सेसर है किसका? डी ई एफ़ का। तो डी ई एफ़ फॉलो कर रहा है किसका? जी को, और जी जो है वो लास्ट एक्टिविटी ऑपरेशन है। तो इस टाइप का एक नेटवर्क डायग्राम बन गया। ये समझ आ गया नेटवर्क डायग्राम? ये अभी बिल्कुल बेसिक है, अभी इसके बाद थोड़े और टिपिकल भी आएँगे, वो तुम्हें करने पड़ेंगे। तो ये ये अगर समझ नहीं आया तो मैं दोबारा से समझा देता हूँ कैसे नेटवर्क चार्ट बनता है। आ गया सबको समझ?
Yes sir.
बाकी वाले इसको फेयर बना के लाना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो सब लोग, इसको फेयर बना के लाना है और समझना है इसको कि ये कैसे किया है, ठीक है? अपनी नोटबुक पे इसको फेयर बना के लाना है। इसी टाइप का कोई दूसरा क्वेश्चन भी कर लेना, जैसे कि मैं बोल देता हूं आपको कि ड्रा, जैसे जहां पे लिखा है ए बी सी कॉन्कुरेंट, वहां पे आप एक्स वाई जेड लिख दो, ठीक है? देन उसके बाद इस इस जगह चेंज कर दो और उसमें
सर पीडीएफ ही सेंड कर दीजिए।
हाँ उ, उस पे है, उस पे है, वहां पे देख लेना। बाकी इसको फेयर बना के लाओगे, ठीक है? फेयर बना के लाओगे तो आराम से तुम्हें समझ आ जाएगा, तुम्हारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। कुछ नहीं है, एक क्वेश्चन को समझना है सबसे पहले, देन उसके बाद इसका नेटवर्क डायग्राम है, चार्ट बनाना है, ऑपरेशन बनाना है। उसमें दो टर्म आपको समझनी है कि प्रीडिसेसर और सक्सेसर। जैसे मैंने बोला कि प्रीडिसेसर नाम से पता चल रहा है प्री, तो प्री मीन्स पीछे वाली टर्म, ठीक है? और सक्सेसर, सक्सेसर से पता चल रहा है कि आगे वाली टर्म, ठीक है? तो एक हो गया प्रीडिसेसर और एक हो गया आपका सक्सेसर। ओके, समझ आ गया ये?
और
कॉन्ट्रैक्टर हम्म हम्म बोलो बोलो।
सर कॉन्ट्रैक्टर वही होना होता है सर जो हमारे अंदर में आते हैं कुछ अपने लेबर और कुछ मिस्त्री को लेकर के और वो काम को फिनिशिंग तक पहुंचाते हैं।
अच्छा देखो क्या होता है कि जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं उनका एक खुद का ही एक कुछ प्राइवेट टीम होती है, ठीक है? तो वो लोग उस कॉन्ट्रैक्टर के अंडर आते हैं। और अगर तुम्हारा काम गवर्नमेंट बॉडी से है, कोई गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है, तो वो वहाँ पे वो जो जेई होगा तो वो जेई के अंडर कॉन्ट्रैक्टर आता है, ओके? जो इंजीनियर होता है, असिस्टेंट इंजीनियर होता है या एग्जीक्यूटिव इंजीनियर होता है, अगर गवर्नमेंट का कोई काम है, ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्टर गवर्नमेंट के अंडर आता है। अगर वही काम ठेकेदार को मिल जा रहा है और ठेकेदार ने आगे अपना प्राइवेट रखा है, सुपरवाइजर रखे हैं या फिर इंजीनियर रखे हैं, तो उस कंडीशन में वो इंजीनियर जो प्राइवेट होंगे वो कॉन्ट्रैक्टर के अंडर आते हैं, ओके? इसमें दो कंडीशंस रहती हैं।
ये आदित्य बोला सर, आदित्य जैसे बोला सर कि इंजीनियर के अंदर में आते हैं सर, कि हाँ इंजीनियर उसके अंदर में आता है सर।
इंजीनियर जो जैसे तुम अगर अभी देखो तुम, मैं बता रहा हूँ, जैसे तुम अगर कोई प्राइवेट जॉब कर रहे हो, ठीक है, तो तुम किसी ठेकेदार के साथ काम कर रहे हो, तो ठेकेदार तुम्हारे अंडर नहीं आता है, तुम ठेकेदार के अंदर आते हो जब तुम प्राइवेट जॉब।
ये सर कंफर्म थोड़ा। Yes sir. Yes
अगर वही चीज तुम सरकारी जॉब कर रहे हो तब तुम्हारे अंडर वो ठेकेदार आता है, ठीक है।
yes sir yes.
इसमें दो कंडीशंस होती हैं, समझ आ गया?
Okay sir समझ
अगर प्राइवेट जॉब कर रहे हो तो
यस सर।
सर ऐसा तो यहाँ पे नहीं है सर, यहाँ पे जो सर हम जहाँ पे हैं सर यहाँ पे ऐसा नहीं है सर, यहाँ पे जो इंजीनियर है सर उनके अंदर ये ठेकेदार आते हैं सर।
तब तो तुम हम्म तो वो इंजीनियर के अंडर ठेकेदार आते हैं। देखो ठेकेदार भी क्या होते हैं कि
Yes sir.
सर तो फिर सर ठेकेदार ही ना तो सर इंजीनियर को रखता है सर।
एक
इंजीनियर को मान लीजिए पहले तो ठेकेदार सर कंपनी खोला
वो प्राइवेट में, वो प्राइवेट में,
तो वही ना सर। यस सर, तो प्राइवेट से ही हो सके तो काम चल रहा होगा जहाँ आदित्य है।
हाँ। अब देखो होता क्या है कि ठेकेदारों की भी क्लास होती है, कोई किसी के पास ए क्लास होती है, किसी के पास बी क्लास, कोई सी क्लास वाला होता है, उनकी भी अलग अलग कैटेगरीज में है, ठीक है, उनको भी अलग अलग टाइप्स के वो लाइसेंस इशू होते हैं। अगर तुम प्राइवेट हो तो तब तो तुम्हारे तुम ठेकेदार के अंडर आते हो, ठीक है, जो तुम्हारा ओनर होता है तुम उसके अंडर आते हो। और अगर तुम गवर्नमेंट में हो तो ठेकेदार जो है वो तुम्हारे अंडर आता है, सिंपल, ठीक है, समझ आ गया ये?
Yes sir.
Then उसके बाद था अपने जो मैंने तुम्हें नोट्स दिए थे उसमें था प्रोजेक्ट इसी से आगे प्रोजेक्ट Management में कि हमें जैसे इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं what are the objectives of project तो जो इसके मेन ऑब्जेक्टिव होंगे, जो मैंने नोट्स भेजे थे उसमें देख लेना कि सबसे पहला जो है कि हर एक क्लाइंट यही चाहता है, हर एक कॉन्ट्रैक्टर यही चाहता है कि जो हमारा काम है वो कम से कम टाइम पीरियड में कवर हो जाए, कम से कम टाइम पीरियड में, मिनिमम टाइम में वो कंप्लीट हो जाए, ठीक है। Then उसके बाद वो ये चाहता है कि जो भी हम उस प्रोजेक्ट के रिलेटेड अवेलेबल रिसोर्स होंगे, ठीक है, जितने मतलब लोकल रिसोर्स होंगे, जितने हमें नज़दीक से सब कुछ रिसोर्स मतलब जैसे कहीं पे पानी की शॉर्टेज है तो हम चाहेंगे कि हमें जितने कम डिस्टेंस पे पानी मिले तो उतना हमारे लिए फेवरेबल होगा, जितने ही कम डिस्टेंस पे मार्केट हो तो हमारा कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन जो है ट्रांसपोर्ट कॉस्ट होगी वो बच जाएगी। तो हर कोई यही चाहता है कि एक मतलब हम जो हमारे लोकल रिसोर्सेज हैं वो कम से कम दूरी पे हों, then उसके बाद जो भी हमारा प्रोजेक्ट हो वो कम से कम टाइम पीरियड में पूरा हो, ठीक है। अब होता क्या है इन प्रोजेक्ट्स में, इन प्रोजेक्ट में कंट्रोलिंग भी होती है, ठीक है। कंट्रोलिंग मीन्स कि कंट्रोल देखते हैं कि जैसे कोई बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है, मैनेजमेंट उसको कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, एकदम उसको क्लोज से मॉनिटर कर रहा है। अब जो लोग अभी क्या है कि जो ट्रेनिंग कर रहे हैं, ठीक है, उनको पता होगा कि उनके ऊपर कौन कौन लोग देखने आता है, डेली इंस्पेक्शन पे आता है। तो जो डेली इंस्पेक्शन है वो एक कंट्रोलिंग का प्रोसेस है, ठीक है। उसमें वो लोग देखते हैं कि क्वालिटी कैसे मेंटेन कर रहे हैं ये लोग, ठीक है, क्या क्या कॉस्ट का ये मटेरियल यूज कर रहे हैं, कितना यूज कर रहे हैं, कितनी क्वांटिटी यूज कर रहे हैं। तो हम इन सिंपल वर्ड में कह, कह सकते हैं कि जो हम कंट्रोलिंग करते हैं, ठीक है, एग्जीक्यूशंस के लिए या फिर प्लानिंग के लिए या आइदर शेड्यूलिंग के लिए, ठीक है। प्लानिंग मैंने तुम्हें बताया प्लानिंग क्या होता है, कोई भी काम शुरू करने से पहले जो भी हम प्लानिंग करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, प्लानिंग। अब एग्जीक्यूशन कि उसी हम अपने प्लान को कैसे एग्जीक्यूट करते हैं, कैसे उस पर चलते हैं। Then उसके बाद शेड्यूलिंग, शेड्यूलिंग मतलब आज की डेट में हमें ये करना है, कल की डेट में हमें ये करना है, परसों में स्लैब डालना है, उसके बाद स्टील की कटिंग करनी है, सरिया बिछाना है, दिस ये पूरे प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, शेड्यूलिंग। तो सिंपल वर्ड में हम कह सकते हैं कि जो भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी है उसको हम कंट्रोल भी कर सकते हैं, then उसके बाद हम उसको प्लानिंग भी कर सकते हैं, या हम प्लानिंग भी कर सकते हैं, कंट्रोल भी कर सकते हैं, एंड then last पे हम उसको शेड्यूलिंग भी करते हैं। इन केस अगर कोई बीच में आइटम मिसिंग हो जाती है, कोई काम मतलब फेलियर आ जाता है, तो हम उसको रीशेड्यूलिंग करके डील कर सकते हैं उस प्रोजेक्ट में।
ठीक है? तो मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहे इसके कि हम इसमें कोई भी क्लाइंट जो है वो यही चाहता है कि मेरा काम कम से कम टाइम पीरियड में पूरा हो, उसके बाद जो लोकल रिसोर्स हैं उसका यूज़ किया जाए, then उसके बाद उस काम को, उस प्रोजेक्ट को अच्छे से कंट्रोल किया जाए, ठीक है, उसकी क्वालिटी को देखा जाए, उसके रिसोर्स का यूज़ किया जाए, एकदम क्लोज से मॉनिटरिंग की जाए, या फिर जो भी है कंट्रोलिंग में हम प्लानिंग करते हैं, एग्जीक्यूशन करते हैं, शेड्यूलिंग करते हैं, then उसके बाद इन केस अगर कुछ उसमें रह जाता है तो हम उसको रीशेड्यूलिंग भी कर सकते हैं उस प्रोजेक्ट में। ठीक है? Then उसके बाद तुम्हारा methods of a project management, notes में दिखेगा तुम्हें मेथड्स क्या क्या हैं तुम्हारे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के। सबसे पहला मेथड है तुम्हारा बार चार्ट हो गया, then उसके बाद माइलस्टोन चार्ट है, then उसके बाद नेटवर्क एनालिसिस है। ठीक है, ये तीनों मेथड क्या है कि इसमें कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में यूज होते हैं। कल पढ़ा था ना हमने चार्ट्स के बारे में, तीन टाइप्स के चार्ट थे। There are three types of chart, bar chart, milestone chart और नेटवर्क चार्ट। जो कि बार चार्ट था वो इन्वेंट किया था किसने, हेनरी गैंट ने 1900 में, उसको हम गैंट चार्ट भी बोलते हैं। जो बेसिकली बार चार्ट है वो एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन एक्टिविटी है, जो कि क्या करता है कि ग्राफ बना के एक्टिविटी को रिप्रेजेंट करता है। जैसे कि इस डायग्राम में था, इस टाइप से हम बार चार्ट को रिप्रेजेंट करते हैं एक्टिविटीज को और टाइम्स को, टाइम को वीक में। ठीक है, then उसके बाद उसके एडवांटेजेस थे कि बार चार्ट जो था वो simple to draw, easy to understand, and then जो भी साइट पे हम प्रोग्रेस अचीव करते थे उसको उसमें रिप्रेजेंट करते थे, ड्रा करते थे। थर्ड एडवांटेजेस था कि इसमें कोई ट्रेन या स्किल्ड पर्सनल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है चार्ट बनाने के लिए। Then उसके बाद था आपका माइलस्टोन चार्ट। माइलस्टोन चार्ट वो चार्ट है कि जो रिप्रेजेंट करता है एरो को, सर्कल को किसी भी एक्टिविटी के लिए। ठीक है, इसकी भी डायग्राम कुछ इस टाइप्स की थी। उसमें क्या था, एक्टिविटी और टाइम को मेजर कर रहे थे, इसमें भी वही है, बट सिर्फ डिफरेंस क्या है कि इसमें हम एरोज को और सर्कल को यूज करते हैं इस चार्ट में। Then उसके बाद आपका था network analysis chart. Network analysis chart एक ऐसा था कि किसी भी प्रोजेक्ट में कंट्रोलिंग या प्लानिंग, डिजाइनिंग, कोऑर्डिनेटिंग हम करते थे जो भी अपने पास अवेलेबल रिसोर्स थे, उनका यूज़ करके जो भी हम कंट्रोलिंग और प्लानिंग करते थे, फिर then उसके बाद एक जब नेटवर्क बन जाता था, नेटवर्क चैनल बन जाता था तो उसको नेटवर्क एनालिसिस चार्ट बोलते थे। लाइक इसमें दो मेथड थे, दो इसके आ, आ, जो इसमें टर्म यूज़ होती थी वो एक पर्ट थी और एक सीपीएम थी। पर्ट स्टैंड करती है program evaluation and review techniques and the CPM stand for critical path method. इसकी डायग्राम कुछ इस प्रकार की थी। एक नेटवर्क चैनल बन गया, ए फॉलो कर रहा है बी को और ए ही सी ए फॉलो कर रहा है, फिर then सी को, फिर ए फॉलो कर रहा है। मतलब एक ही जगह से काम हो रहा है लेकिन आगे कॉन्कुरेंट एक्टिविटीज डिफरेंट काम हो रहे हैं, तो वो एक हमारा नेटवर्क बन जाता था। Then उसके बाद आज है हमारा फंडामेंटल ऑफ नेटवर्क्स। तो फंडामेंटल ऑफ नेटवर्क्स क्या होता है कि जो भी हम नेटवर्क्स के अंदर प्लानिंग, कंट्रोलिंग और शेड्यूलिंग करते हैं बहुत सारे कंपोनेंट्स की, उनको ड्रा करना, ठीक है, चाहे वो लॉजिकली हो या सिक्वेंशियली हो। अब लॉजिकली उसमें एक्टिविटीज भी हो सकती है, इवेंट भी हो सकती है। तो नेटवर्क को दो टाइप्स में ड्रा किया गया है, एक एक्टिविटी ओवर एरो और एक activity over node. Activity arrow और एक्टिविटी नोड जो है दो ऐसी टाइप्स हैं नेटवर्क्स की जिसे हम क्या करते हैं कि इनको ड्रा करते हैं। पढ़ते हैं पहले कि एक्टिविटी ओवर एरो क्या होता है। Activity can be broken down in the various form, in the form of operations and necessary for its completion. Each of these operation are processing consuming time is called activity. कोई भी एक्टिविटी, कोई भी काम जो आपस में ब्रेक डाउन हो जाए बहुत सारे ऑपरेशंस को, फिर उसके बाद उनका ये ज़रूरी हो जाए उसको कंप्लीट करना, उस पूरे प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एक्टिविटी। अब मान लो एक एग्जांपल दे रहा हूँ एक्टिविटी, जैसे कि तुम क्या बनाते हो, कंक्रीट बनाते हो, ठीक है। Concrete is an your activity, but उसमें होता क्या है कि सबसे पहले तुम बैचिंग करते हो, किसकी, सीमेंट की करते हो, सैंड की करते हो, एग्रीगेट्स की करते हो और पानी को इकट्ठा करते हो। मेन एक्टिविटी क्या है तुम्हारा, कंक्रीट, बट उसमें जो जितना भी प्रोसेस लग रहा है, जो भी उसमें ब्रेक डाउन ऑपरेशंस हो रहे हैं, जैसे सबका आपको इकट्ठा करना, then उसके बाद उनको मिक्स करना, तो उस उनको आपस में उस पूरे ऑपरेशन को परफॉर्म करके जो तुम्हारा कंक्रीट बनता है, हम उसको बोलते हैं एक्टिविटी। आ गया समझ एक्टिविटी क्या हो गया?
समझ आ गया एक्टिविटी क्या हुआ? कि दोबारा से समझाऊं कि जैसे कोई भी काम हो उसको ब्रेक डाउन ऑपरेशंस में किया जाए, ठीक है, उस पूरे प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं?
जी सर।
एक्टिविटी। जैसे मैंने तुम्हें एग्जांपल बताया कि हमें सबसे पहले कंक्रीट बनाना है। अब हमें पता है कि कंक्रीट में कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं। अब डायरेक्ट तो कंक्रीट बनेगा नहीं, हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले बैचिंग करनी पड़ती है किसकी, सीमेंट की, ठीक है। Then उसके बाद हमें सैंड को इकट्ठा करना पड़ता है, then उसके बाद एग्रीगेट्स को इकट्ठा करना पड़ता है, फिर उसके बाद हमें उन सबको मिक्स करके एक पूरा प्रॉपर तरीके से मिक्सिंग करके फिर उसमें हम क्या करते हैं, जब उसमें पानी डालते हैं तो वो एक पूरा ऑपरेशन कंप्लीट हो जाता है। तो जब वो हमारा एक कंक्रीट बन गया तो उस पूरी फॉर्म को हम क्या बोलते हैं, एक्टिविटी, ठीक है। अब एक्टिव टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज में क्या है, इसकी भी दो टाइप्स हैं, एक एक है सीरियल एक्टिविटीज। अब सीरियल एक्टिविटीज क्या हो गया, these are activity which are performed one after the other sequentially, कि ये वो एक्टिविटी हैं जो कि परफॉर्म की जाती हैं सिक्वेंशियल ऑर्डर में, एक के बाद दूसरा। जैसे ए फॉलो कर रहा है किसको, बी को, ठीक है। अब ऐसे ही बी फॉलो करेगा किसको, सी को। तो जो सिक्वेंशियल एक्टिविटीज होंगी, सिक्वेंशियल फॉर्म में होंगी, उस एक्टिविटी को हम बोलते हैं सीरियल एक्टिविटी, ठीक है। जो सिक्वेंशियल होंगी, ए ए फॉलो कर रहा है किसको, डायग्राम में डायग्राम सबको विजिबल हो रहा है?
Yes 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 sir.
देखो इस टाइप का, इस टाइप का जो भी हम एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे उसको सीक्वेंशियल ऑर्डर में, उसको हम क्या बोलते हैं, सीरियल एक्टिविटी। Then उसके बाद है आपका second one, parallel or concurrent activities. अब पैरेलल और कोकरेंट एक्टिविटीज क्या मतलब, जिनका बेस एक ही हो और वो आगे क्या हो जाए, अलग अलग हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए, ठीक है, उनको हम बोलते हैं क्या, concurrent activities. These are activities which can be performed simultaneously and are independent of each other. इस क्या मतलब हुआ कि ये वो एक्टिविटी हैं जो कि परफॉर्म करते हैं एक से, बट आगे क्या हो जाते हैं, इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। जैसे इनका बेस एक ही है, स्टार्टिंग पॉइंट इनका एक ही है, ए हो गया, ठीक है। अब देखो उसके बाद अलग अलग इंडिपेंडेंट हो गए, बी बी अपना हो गया, सी अपना हो गया, डी अपना हो गया। तो जो इस ऑर्डर में चलेंगे उनको हम बोलते हैं कॉन्कुरेंट एक्टिविटीज।
ठीक है? जिनका बेस एक हो और वो आगे जाके इंडिपेंडेंट हो जाए तो उनको हम क्या बोलते हैं? Concurrent activities. तो सीरियल फ़र्स्ट आपका था सीरियल एक्टिविटी, नाम से ही पता चल रहा है कि सीरियल एक्टिविटी कौन सा हो गया, कि जो एक सिक्वेंशियली ऑर्डर में चले उसको हम बोलते हैं सीरियल एक्टिविटी। और पैरेलल और कॉन्कुरेंट एक्टिविटीज वो एक्टिविटी हो गई कि जो स्टार्टिंग पॉइंट एक जगह से उनका शुरू हो और फिर उसके बाद वो क्या हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए एक दूसरे से, उस पूरे ऑपरेशन को, उस पूरी एक्टिविटीज को हम कॉन्कुरेंट एक्टिविटीज बोलते हैं। या बीम बनाने हैं या कॉलम, तो वो एक प्लानिंग जो तुम्हारा हो गया कंस्ट्रक्शन Management में, उस पूरे जो भी तुम काम प्लानिंग के थ्रू करते हो उसको हम बोलते हैं प्लानिंग। Then उसके बाद है तुम्हारा डेलीजेंस। डेलीजेंस क्या होता है कि ये एक ऐसी टर्म्स है जैसे तुम कोई काम करवाना चाह रहे हो, ठीक है, कहीं कोई साइट पे काम करवाना चाह रहे हो और तुम देख रहे हो कि कोई दूसरी कंपनी अच्छा काम कर रही है, तुम तो वही काम तुम उस दूसरी कंपनी को जो ट्रांसफर कर देते हो उसको हम डेलीजेंस बोलते हैं, ताकि उससे क्या हो कि अगर वो कंपनी उसका रेटिंग अच्छा है तो वो हम चाहेंगे कि कोई दूसरी कंपनी आके हमारा अच्छा काम करे, एक हमें, ताकि उसे बेटर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मिले, उसको बोलते हैं डेलीजेंस। Then उसके बाद आपका आता है थर्ड पॉइंट पे कमिटमेंट। कमिटमेंट क्या होता है? कमिटमेंट्स कंस्ट्रक्शन Management में एक ऐसी टर्म को डिफाइन करता है कि जैसे तुमने ये सोच लिया कि हाँ ये काम मैंने इतने टाइम ड्यूरेशन में करना है, ठीक है, एक कोई प्रोजेक्ट बना रहे हो, अगर उसका टाइम ड्यूरेशन एक साल का है या आठ महीने का है, तो वो जो टाइम ड्यूरेशन है वो तुम्हारा क्या हो जाता है, उसमें कमिटमेंट होता है कि मेरे को ये आठ महीने में कंप्लीट करना है, इसको क्लोजर करना है, मेरा ये काम रेडी होना चाहिए। Then उसके बाद आपका आता है कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट, जो कि डिफाइन करता है कि उस पूरे प्रोजेक्ट की कितनी कॉस्ट लगी, ठीक है, किन कहाँ कहाँ तुमने ज्यादा खर्चा किया, कहाँ कहाँ तुमने कहाँ कहाँ से टास्क जो थे, जो काम थे वो उन उसमें इन्वॉल्व किए, या कौन सा अननेसेसरी काम हुआ कि जिससे ज्यादा हमारा खर्चा बढ़ गया, या ऐसा कौन सा काम तुमने किया कि जिससे हमारा खर्चा एकदम न्यूट्रल हो गया। तो उस पूरे प्रोजेक्ट की जितनी भी कॉस्ट डिफाइन करेंगे उसको हम बोलते हैं कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट। ठीक है, ये चार पॉइंट थे इसमें फंक्शन ऑफ कंस्ट्रक्शन Management में। Then उसके बाद आता है आपका सेकंड पॉइंट कि स्टेजेस क्या क्या हैं कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट की।
तो नॉर्मली देखा होगा तुमने सबसे पहले उस जहाँ भी काम चल रहा है तो हम देखते हैं कि वहाँ का कंसेप्ट क्या है, ठीक है? वहाँ पे क्या कंसेप्ट रहता है कि हम क्या बनाना क्या चाह रहे हैं, ओके? क्या हमारा, हमारे क्लाइंट को रिक्वायरमेंट क्या है हमारी, ठीक है? अगर हम उसको ये वाला डिज़ाइन देंगे तो उससे उसकी अपेयरेंस में क्या फ़र्क आएगा? तो the conception of the project means कि क्या हमारा जो हम कहीं पे जो काम कर रहे हैं एक्टिविटी कर रहे हैं, क्या वो राइट लोकेशन पे है? क्या उसकी स्पेसिफिकेशन जो उसकी ड्राइंग है उसको फॉलो किया जा रहा है? क्या उसमें जो जो हमें अपनी अननेसेसरी चीज़ें हैं, जो हमारी कमिटमेंट है, ठीक है? जैसे कि अगर हमें कमिटमेंट हो गया कि अगर हमें एम ट्वेंटी का ग्रेड यूज़ करना है तो हम एम ट्वेंटी यूज़ करेंगे। अगर हमें स्टील का ग्रेड जो है ट्वेल्व एम एम यूज़ करना है तो जो पूरा उसका कंस्ट्रक्शन जो उसका कंसेप्ट होगा ड्राइंग से लेके एंडिंग तक, तुम क्या बनाना चाह रहे हो, उसको देना चाह रहे हो, वो तुम्हारा ऑफ द प्रोजेक्ट में आता है। उसके बाद डिज़ाइन, अब डिज़ाइन तुम किस शेप उसको दे रहे हो, या या तो कोई तुम्हारा टीम का बंदा उसको लीड कर रहा है, या फिर कोई आर्किटेक्ट तुम्हें जो डिज़ाइन बना के दे रहा है उसको फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डिज़ाइन। कंसेप्ट और डिज़ाइन में क्या डिफरेंस है कि तुम बनाना क्या चाह रहे हो, ठीक है? तुम बनाना क्या चाह रहे हो, जो चीज़ तुम बनाना चाह रहे हो, जो तुम्हारे क्लाइंट को रिक्वायर होगी, तो उसी तरीके का ही उसका डिज़ाइन बनेगा। ऐसा तो नहीं है कि अगर हम कोई अपार्टमेंट बना रहे हैं तो हम अपने आर्किटेक्चर को बोलें कि नहीं, हमें इस टाइप का कोई दूसरा होटल बनाना है या जो तुम्हारा कंसेप्ट होगा वैसा ही तुम्हारा डिज़ाइन भी बनेगा। तो डिज़ाइन मेनली कौन लीड करता है, या तो आर्किटेक्ट लीड करता है या फिर जो तुम्हारा इंजीनियर होता है समटाइम्स वो लीड करता है। ओके, ये समझ आ गया कंसेप्ट और डिज़ाइन दोनों समझ आ रहा है कि नहीं?
आ रहा है सर।
हेलो, जहाँ से समझ नहीं आएगा पूछ लेना। ओके,
ओके सर.
Then उसके बाद आपका थर्ड पॉइंट है जो कि कहता है कि the pre construction stage. Pre construction stage एक ऐसी स्टेज है जहाँ पे क्या होता है कि तुम काम करने जा रहे हो, ठीक है, या तुम्हें टेंडर मिल गया है उस काम का, उस कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी का, तो फिर क्या हो कि उसमें बिडिंग होती है, ठेकेदार की बोली लगती है, ठीक है। जैसे कोई गवर्नमेंट बॉडी का टेंडर निकलता है, कोई भी प्रोजेक्ट निकलता है, तो वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग या फिर चैनल पे उसको दिखाते हैं तो फिर उसमें क्या होता है कि बहुत सारे जो बड़े बड़े ठेकेदार बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, वो उसमें क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, उसमें अपनी बिडिंग करते हैं। तो फिर जिसका सबसे ज़्यादा, जिसका सबसे कम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट होती है तो फिर वही प्रोजेक्ट उसी कॉन्ट्रैक्टर को क्या हो जाता है, सेंक्शन हो जाता है। तो उस वाली स्टेज को हम क्या बोलते हैं, द प्री कंस्ट्रक्शन स्टेज, जो हम बिडिंग के टाइम करते हैं और उसको कौन कंप्लीट करता है, कॉन्ट्रैक्टर कंप्लीट करता है जब उसको सेंक्शन हो जाता है। देन उसके बाद आपका है उसमें क्या क्या उस प्री कंस्ट्रक्शन स्टेज में कौन कौन से टीम रहती है, जैसे कॉन्ट्रैक्ट एडमिनिस्ट्रेटर रहता है, प्रोजेक्ट मैनेजर रहता है जब काम सेंक्शन हो जाता है, देन उसके बाद सुपरिटेंडेंट इंजीनियर रहता है, फील्ड इंजीनियर रहता है एंड हेल्थ और सेफ्टी इंजीनियर मैनेजर रहते हैं। देन उसके बाद जब कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो जाता है, जब सब कुछ आपकी मीटिंग वगैरह या जो भी आपका वहाँ का टर्म एंड कंडीशन पूरे ओके हो जाते हैं, देन देखो जहाँ पे अगर कहीं कोई बड़ी साइट चल रही है तो वहाँ पे सबसे पहली बात है कि बहुत सारे जॉब पोर्टल खुल जाते हैं वहाँ पे, ठीक है, चाहे वो लेबर के हों या फिर किसी साइट इंजीनियर के हों या फिर सुपर सुपरवाइजर के हों, कहीं भी देखो कि अगर कहीं भी काम चल रहा हो तो वो लोग क्या करते हैं कि लोकल बॉडीज को हायरिंग करते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट में हमें हो जाता है कि हमारे लिए जॉब का साइट जो है वो एक्सेस हो जाता है। देन उसके बाद क्वालिटी कंट्रोल हो जाता है प्रोजेक्ट का। देन उसके बाद वो लोग देखते हैं कि आप कैसे और कहाँ मटेरियल को स्टोर करते हो। फिर वो ये भी देखते हैं कि तुम कितने घंटे काम करते हो, ठीक है। तो ये किसमें आता है, द कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन स्टेज में। देन उसके बाद आपकी कंस्ट्रक्शन टीम है, उसमें क्या क्या टीम रहती है आप देख लो। लेबर की अलग टीम रहती है, ठीक है, प्लानिंग अलग, प्लानर जो होते हैं वो अलग रहते हैं, डिजाइनर अलग होते हैं, स्ट्रक्चर अगर कोई स्ट्रक्चर बन रहा है तो स्ट्रक्चर इंजीनियर होंगे, आर्किटेक्चर अलग रहते हैं, इंस्पेक्शन वाली टीम अलग रहती है, स्पेसिफिकेशन अलग रहता है, बाकी हेल्थ और सेफ्टी वाले अलग रहते हैं। तो जो पूरी टीम इन्वॉल्व होती है कंस्ट्रक्शन टीम में, जैसे मैंने बताया प्लानिंग हो गया, project manager, structure engineer, site engineer, ये सब टीम होता है। टीम मिलके ये लोग क्या करते हैं, काम करते हैं। देन उसके बाद प्रोजेक्ट मैनेजर हो गया जो कि रिस्पॉन्सिबल रहता है पूरे प्रोजेक्ट को डिलीवर करने के लिए। देन उसके बाद मेन कॉन्ट्रैक्टर रहता है, साइट मैनेजर रहता है, साइट इंजीनियर होता है, एंड देन उसके बाद आपका सब कॉन्ट्रैक्टर रहता है। उसके बाद जो मेन इंपॉर्टेंट टर्म है, ओनर, इंजीनियर और कॉन्ट्रैक्टर। अब ओनर, इंजीनियर और कॉन्ट्रैक्टर तीनों में क्या डिफरेंस है, कोई आइडिया?
यस सर
बताओ।
ऑनर तो जैसे कोई भी हम टेंडर लिए या गवर्नमेंट से अप्लाई किया टेंडर मुझे मिला तो जिसका कम प्राइजेज होगा टेंडर में तो टेंडर तो कंफर्म उसी को मिल जाता है।
हम्म। हम्म। ओके।
वही लोग क्या कर फिर वही लोग क्या करते हैं छोटे छोटे ठेकेदार सबको बंटवारा कर देते हैं इतना परसेंटेज पे।
हम्म। और इंजीनियर और कॉन्ट्रैक्टर में क्या डिफरेंस है?
इंजीनियर सर प्लानिंग बनाते हैं मैनेजमेंट करते हैं साइट को चलाते हैं और ऑनर तो सिर्फ अपना इन्वेस्ट करते हैं।
सर हेलो।
हम्म। And contractor?
Sir contractor हो गए सर वो जो सर हमारे अंदर में आकर के सर काम करते हैं।
हम्म।
इंजीनियर के अंदर में आते हैं सर कॉन्ट्रैक्टर।
इंजीनियर के under in the sense.
छोटे contractor sir और उनके अंदर
हम्म।
क्या सर?
देखो।